दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का MGV study point YouTube channel में। तो दोस्तों आज की हमारी मिक्स क्वेश्चन सीरीज नंबर है 46 और इससे पहले 45 सीरीज अपलोड हो चुकी है। तो अब हम बात करेंगे, ये सीरीज है जीके की, जिसमें एमसीक्यू टाइप टोटल 10 क्वेश्चन है। जेएमआरसी एग्जाम बेस्ड जीके के MCQ type total 10 question है आज के हमारे इस वीडियो में। ये वीडियो JMRC, REET, HSSC, patwari, police, high court और अन्य सभी एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है। और JMRC, HSSC, patwari, police, high court अन्य सभी एग्जाम में करंट अफेयर के क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, तो उसके लिए आप अलग से वीकली करंट अफेयर अपडेट होता है तो वो देख सकते हैं। और अब हम चलते हैं, बात कर लेते हैं तो आज के हमारे इन क्वेश्चन की। तो इससे पहले वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए और कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो कैसा लगा है। और अधिक जानकारी के लिए MGV study point YouTube channel पे विजिट करें, आप प्लेलिस्ट देखें old solved paper mix question series जो सभी सब्जेक्ट की है। तो चलते हैं, बात कर लेते हैं। आज का हमारा क्वेश्चन फर्स्ट है। क्वेश्चन फर्स्ट में लोथल नामक स्थल किस नदी के किनारे स्थित है? तो बात कर रहे हैं हम लोथल की, और लोथल है ये एक सिंधु सभ्यता का ही भाग है और ये किस नदी के किनारे है? तो यहाँ पे हमारा आंसर ऑप्शन सी है, भोगवा नदी। भोगवा नदी के किनारे लोथल है और कहीं पे आपको जो भोगना भी नाम इसका लिखा हो सकता है। और इस लोथल की जो खोज है ये की गई थी उन्नीस सौ सत्तावन में, उन्नीस सौ सत्तावन में और रंगनाथ राव ने की थी। रंगनाथ राव ने गुजरात के अहमदाबाद में। और लोथल में बंदरगाह के प्रमाण जो प्राप्त होते हैं और जो कि एकमात्र बंदरगाह के प्रमाण है वो लोथल से प्राप्त होते हैं। चावल के प्रथम साक्ष्य है वो भी हमें लोथल से प्राप्त होते हैं। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है सेकंड। क्वेश्चन सेकंड में मेगस्थनीज किसके शासन में भारत आया था, या हम कह सकते हैं किसके शासन काल में भारत आया था। तो बात कर रहे हैं मेगस्थनीज की और ये किस शासक के शासन काल में भारत आया था। तो यहाँ पे हमारा आंसर ऑप्शन बी है चंद्रगुप्त, और ये चंद्रगुप्त थे मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में जो मेगस्थनीज है ये राजदूत बनकर के आए थे। और अब हम बात करेंगे ये सेल्यूकस का राजदूत था। सेल्यूकस का राजदूत मेगस्थनीज जो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में, और ये भारत में तीन सौ निन्यानवे ईसा पूर्व, तीन सौ निन्यानवे ईसा पूर्व से दो सौ निन्यानवे ईसा पूर्व तक रहे थे। और इन्होंने भारत का जो कुछ भी अपनी आंखों देखा हाल था वो अपनी इंडिका में दर्ज किया है। तो मेगस्थनीज की जो पुस्तक है वो इंडिका है।
बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है नेक्स्ट क्वेश्चन थ्री। क्वेश्चन थ्री में संगमरमर किस प्रकार की चट्टान का उदाहरण है? तो बात कर रहे हैं संगमरमर ये किस प्रकार की चट्टान का उदाहरण है, और यहाँ पे हमारा आंसर ऑप्शन सी कायांतरिक चट्टान। कायांतरिक चट्टान का दूसरा नाम है रूपांतरित चट्टान, क्योंकि ये चट्टान है ये रूपांतरित हुई है और इसीलिए इसका नाम रूपांतरित चट्टान पड़ा है। और संगमर, संगमरमर है ये कायांतरिक चट्टान का उदाहरण है। बात करेंगे राज्य की सबसे बड़ी मार्बल मंडी किशनगढ़ अजमेर में है। राजस्थान राज्य की सबसे बड़ी मार्बल मंडी किशनगढ़ अजमेर में है और उत्पादन की दृष्टि से, मार्बल के उत्पादन की दृष्टि से राजस्थान प्रथम है देश में। और नागौर के मकराना का जो मार्बल है वो सर्वश्रेष्ठ मार्बल है। और चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है फोर। क्वेश्चन फोर में राजस्थान में पहली रेल कब चली? तो बात कर रहे हैं राजस्थान की पहली जो रेल रियासत काल में चली थी, और ये कब चली थी? ऑप्शन डी अप्रैल अठारह को। अप्रैल अठारह को राजस्थान की पहली रेल चली थी और ये चली थी जयपुर रियासत में। जयपुर रियासत में, और ये आगरा फोर्ट से बांदीकुई दौसा के बीच में चली थी अठारह अप्रैल अठारह में राजस्थान की प्रथम रेल चली थी। और चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर बात कर लेते हैं। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है फाइव। क्वेश्चन फाइव में गर्भ गुंजन तोप किस दुर्ग में रखी हुई है? तो बात कर रही हैं गर्भ गुंजन तोप की, और ये तोप कौन से किले में, कौन से दुर्ग में रखी गई है? तो यहाँ पे हमारा आंसर ऑप्शन ए है तारागढ़, और ये तारागढ़ है बूंदी जिले में। ये तारागढ़ है, ये बूंदी जिले में एक तारागढ़ है, वो अजमेर में भी है, लेकिन ये तोप तारागढ़ बूंदी के किले में रखी गई है। और चलते हैं बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है सिक्स। क्वेश्चन सिक्स में दशहरा का मेला कहाँ का प्रसिद्ध है? तो दशहरा का जो मेला है वो कहाँ का प्रसिद्ध है? और यहाँ पे जो दशहरा का मेला प्रसिद्ध है ये है ऑप्शन बी कोटा का। दशहरा का मेला कोटा का प्रसिद्ध है और ये आश्विन शुक्ल दशमी को शुरू होता है। आश्विन शुक्ल दसवीं को शुरू होता है। और सबसे पहले जो कोटा के दशहरा मेला की शुरुआत हुई थी ये अठारह में महाराजा उमेद सिंह के समय में हुई थी। अठारह महाराजा उमेद सिंह के समय हुई थी। और दशहरा मेला पर खेजड़ी वृक्ष एवं हथियारों की पूजा की जाती है। खेजड़ी वृक्ष एवं हथियारों की पूजा की जाती है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है सेवन। क्वेश्चन सेवन में विधानसभा सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी होती है? तो बात कर रहे हैं विधानसभा के सदस्यों की जो अधिकतम संख्या है वो कितनी होती है। तो यहाँ पे हमारा आंसर ऑप्शन सी है 500। विधानसभा सदस्यों की अधिकतम संख्या 500 होती है। और बात करेंगे सर्वाधिक जो है ये है उत्तर प्रदेश में। विधानसभा सदस्यों की जो सर्वाधिक संख्या है ये उत्तर प्रदेश में है, वो 403 है। और बात करेंगे इसकी न्यूनतम की, तो इसकी न्यूनतम जो संख्या हो सकती है वो 60 हो सकती है। विधानसभा सदस्यों की न्यूनतम संख्या 60 हो सकती है और अधिकतम है वो 500 है। और यूपी में सर्वाधिक है 403, 403 सीट है विधानसभा की। और इसी में हम बात कर लेते हैं राजस्थान में लोकसभा की सीट है 25 और राज्यसभा की राज्यसभा की है 10 और विधानसभा की है 200। राजस्थान में विधानसभा की सीट है 200, राज्यसभा की है 10 और लोकसभा की है 25 सीटें। इसमें हम बात करेंगे कि चौरासीवें संविधान संशोधन, और ये हुआ था अगस्त, ये हुआ था अगस्त 2001 में, अगस्त 2001 में हुआ था। और इस संशोधन में, इस संशोधन में कि विधानसभा की सीटों को 2026 तक कोई भी परिवर्तन नहीं किया जाएगा। और ये जो सीटें होती है विधानसभा की, ये अनुच्छेद 170 के तहत राज्य की जनसंख्या के आधार पर सीटें निर्धारित होती है कि किस राज्य में कितनी सीटें होनी है, लेकिन अधिकतम 500 से अधिक नहीं हो सकती है। ये चौरासीवें संविधान संशोधन 2001 में जो किया गया था। और चलते हैं चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, तो बात कर लेते हैं। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है एट। क्वेश्चन एट में पन्नाधाय के पुत्र का नाम क्या था जिसका बनवीर ने उदय सिंह समझकर वध किया था? तो बात कर रहे हैं पन्नाधाय के उस पुत्र का जिन्होंने अपना बलिदान दिया था उदय सिंह को बचाने के लिए और बनवीर से बचाने के लिए। पन्नाधाय ने उदय सिंह को बचाने के लिए अपने पुत्र को वहां पे सुला दिया था और उन पुत्र का नाम था, ऑप्शन बी करेक्ट है, चंदन। पन्नाधाय के पुत्र का नाम चंदन था, तो बनवीर ने उदय सिंह समझ करके इसका वध कर दिया था।
बात कर लेते हैं इसी के साथ में। तो बात करेंगे कि पन्ना ध्याई के पुत्र का नाम चंदन था और पन्ना चित्तौड़गढ़ के माताजी की पांडोली गांव की थी। और पन्ना धाई के पिता का नाम हरचंद हाकला और पति का नाम सूरजमल चौहान था। और पन्ना खींची गुर्जरी थी, गुर्जर जाति की थी। और चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है नाइन। क्वेश्चन नाइन में महाराणा प्रताप की छतरी कहाँ पर है? तो हम बात कर रहे हैं महाराणा प्रताप की छतरी की और ये कहाँ पर है? महाराणा प्रताप की जो छतरी है वो कहाँ पर है? और यहाँ पे हमारा आंसर है ऑप्शन डी बाडोली। बाडोली उदयपुर में है, ये चावंड के निकट। और महाराणा प्रताप की जो छतरी है ये बाडोली उदयपुर में है, चावंड के निकट। और आठ खंभों की छतरी है महाराणा प्रताप की। महाराणा प्रताप की मृत्यु 19 जनवरी पंद्रह को हुई थी और इनका जन्म 9 मई 1540 को कुंभलगढ़ के कटारगढ़ के बादल महल में हुआ था। और चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है टेन, जो कि इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन टेन में संत जसनाथ जी का जन्म कहाँ हुआ है? तो बात कर रही है संत जसनाथ जी के जन्म का, और इनका जन्म कतरियासर बीकानेर में हुआ था। तो ऑप्शन ए कतरियासर, इनका जन्म कतरियासर बीकानेर में हुआ था। और पिता का नाम हमीर जी जाट थे और माता रूपादे थी। माता रूपादे और पिता हमीर जी जाट थे। विक्रम संवत पंद्रह को कार्तिक शुक्ल एकादशमी को जसनाथ जी का जन्म विक्रम संवत पंद्रह को कार्तिक शुक्ल एकादशी को हुआ था। तो दोस्तों इसी के साथ में वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, लाइक शेयर करने के लिए धन्यवाद और नेक्स्ट वीडियो अपलोड हो तब तक के लिए धन्यवाद।